लोगों के लिए भी हैं। गिर गया। सभा की कार्यवाही 2 बजे तक के लिए।
संसद की सुरक्षा में बड़ी चूक का मामला सामने आया है, जहां एक युवक लोकसभा की कार्रवाई के दौरान सदन में घुसा। लोकसभा की कार्रवाई को स्थगित भी करना पड़ा। जैसे ही युवक सदन की कार्रवाई के बीच ऊपर से कूदा, वैसे ही वहां पे अफरा तफरी मच गई, जिसके बाद संसद की सुरक्षा में बड़ी चूक को लेकर कई बड़े सवाल खड़े हो गए। दरअसल संसद की सुरक्षा में बड़ी चूक का मामला सामने आया है। यहाँ एक युवक लोकसभा की कार्यवाही के दौरान सदन में घुसा। लोकसभा की कार्यवाही को स्थगित भी करनी पड़ी। जो तस्वीर आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं ये लोकसभा की है। लोकसभा की कार्यवाही चल रही थी। इसी दौरान एक युवक दर्शन गैलरी से अचानक से ऊपर से नीचे कूदता है और न सिर्फ एक कूदता है बल्कि एक के बाद एक, दो, तीन जो लोग हैं वो कूद जाते हैं, जिसके बाद संसद की सुरक्षा को लेकर कई सवाल खड़े हो गए। सवाल है कि आखिर वो कौन था, किस मकसद से कूदा था। क्योंकि आज ही के दिन साल 2001 में संसद पर हमला हुआ था, जिसमें कईयों ने अपनी जान गंवाई थी। और आज सुबह सवेरे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, अमित शाह समेत तमाम जो लोग थे वो जाकर श्रद्धा सुमन अर्पित किए और मृतक के परिजनों से भी मुलाकात की, उन्हें सांत्वना दी। लेकिन जो आज तस्वीर निकल के सामने आई है वो बेहद ही अजीबोगरीब तस्वीर है, चूँकि संसद में, वो भी नए संसद भवन जहां तमाम तरह के सुरक्षा के मद्देनज़र उपकरण लगाए गए हैं, जहां बिना पास के एक भी व्यक्ति की एंट्री नहीं है। सांसद भी जाएंगे तो उन्हें अपनी आईडी कार्ड, यहाँ तक कि थंब भी उन्हें देना पड़ेगा, तब जाकर उनकी एंट्री होगी। लेकिन वो व्यक्ति कौन था ये अपने आप में बड़ा सवाल है। हालांकि कांग्रेस सांसद अधीर रंजन चौधरी ने कहा कि दो युवक दर्शक गैलरी से कूदे और उनके द्वारा कुछ फेंका गया जिससे गैस निकल रही थी। उन्हें सांसदों ने पकड़ लिया और सुरक्षा कर्मियों ने उन्हें बाहर निकाल दिया है। सदन दोपहर 2 बजे तक के लिए स्थगित कर दिया गया है। यह निश्चित रूप से एक सुरक्षा उल्लंघन है, क्योंकि आज हम उन लोगों की पुण्यतिथि मना रहे हैं जिन्होंने साल 2001 में अपने प्राणों की आहुति दी थी। संसद पर हुए हमलों में कईयों ने अपने प्राण की आहुति दी थी और उनके याद में हम लोग आज पुण्यतिथि मना रहे हैं। लेकिन आज ही के दिन कोई व्यक्ति सदन के अंदर घुसकर अचानक से सांसदों के बीच कूद जाता है, कुछ फेंकने लगता है, हमला करने लगता है, तो सवाल है कि इतनी बड़ी चूक सुरक्षा में कैसे हो गई, इसकी जवाबदेही किसकी है। हालांकि कहा जा रहा है कि वो व्यक्ति किसी सांसद के द्वारा आया गया था, किसी सांसद के रेफरेंस से किसी ने उसे पास बना कर दिया था, लेकिन उसने जो फेंका वो क्या था जिससे धुआं निकल रहा था, जैसा कि अधीर रंजन चौधरी बता रहे हैं। और न सिर्फ एक युवक बल्कि दो युवक थे जो एक एक करके सांसदों के चेयर पर कूदते हैं। उनका मकसद क्या था, क्या वो सांसदों पर हमला करना चाहते थे या फिर उनका मकसद क्या था, ये सब कुछ जांच का विषय है। लेकिन फिलहाल प्रथम दृष्टया ये मामला काफ़ी गंभीर बताया जा रहा है, क्योंकि कोई व्यक्ति संसद भवन में घुसकर अचानक से वो सांसदों के चेयर पर कूद जाता है ऊपर से नीचे। तो सवाल है कि सुरक्षा में इतनी बड़ी चूक आखिर हुई तो हुई कैसे?